दोस्तों किसी के भी मन की बातें जानने के लिए तीन तरीके होते हैं, लेकिन इन तीनों तरीकों को समझना अतियावश्यक है. यदि आप इन तीनों तरीकों को समझ लेते हैं, तो आप किसी के भी मन की बातें बड़ी ही आसानी से जान सकते हैं, समझ सकते हैं, बताने वाला ह इन तीन तरीकों से बड़ी आसानी से किसी के भी मन की बातें जान सकते हैं उसके बाद वो अंधा आदमी राजा से कहता है हे राजन जो सबसे पहला तरीका है वो है आँखों पर ध्यान देना किसी व्यक्ति से बात करते वक्त उसकी आँखों में देखना उसकी आँखों पर ध्यान देना जो सबसे ज़्यादा जरूरी है क्योंकि आँखें बोलती नहीं पर बहुत कुछ कह जाती है यदि हम किसी व्यक्ति की आँखों के इशारों को समझना सीख जाएं हम यह जान पाएंगे कि व्यक्ति के दिमाग में क्या चल रहा है वो क्या सोच रहा है और अभी वह क्या करने वाला है मेरे पास आँखें नहीं हैं लेकिन मैंने अपने गुरू से यह विद्या सीखी है क्योंकि बहुत सालों पहले मेरे पास आँखें थी और मैं उस वक्त लोगों के मन की बातें केवल उनकी आँखों से ही जान लेता था इसलिए यदि आप भी दूसरों की मन की बातें जानना चाहते हैं तो आपको भी उनकी आँखों पर गौर करना चाहिए जैसे कि उनका आकार कैसा है वह कब, कहां और किधर देख रहे हैं यदि उसकी आँखें यहाँ वहाँ घूम रही है जब आप उससे बातें कर रहे हैं तो वहाँ वह इधर उधर मोड रहा है कभी उपर तो कभी नीचे या कभी आसपास या फिर उसकी आँखें खुश नजर आ रही है या फिर आँखें निराश नजर आ रही है जैसे कि चोर होता है उसकी आँखों में जब हम देखते हैं तो हमें यह पता चलता है कि अगले आदमी ने कोई गलती की है ठीक उसी प्रकार जब हम किसी चालाक व्यक्ति की आँखों में देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि उसकी आँखों में एक भाषा होती है एक बहुत ही सीधा और आसान तरीका होता है यदि आपको ये पता लगाना है कि सामने वाला व्यक्ति आपसे जूट कह रहा है या फिर सही तो आपको उसकी आँखों पर ध्यान देना अतियावश्यक है यदि आपसे बात करते वक्त वह व्यक्ति अपनी आँखें यहां वहां गुमा रहा है उपर नीचे इधर उधर दाएं बाएं हर जगह देख रहा है तो इसका अर्थ यह हुआ कि वह उस बात से निकलने का कोई रास्ता ढूंड रहा है तो कोई जूट बना रहा है यदि सामने वाला व्यक्ति आपसे कुछ जूट कहने का प्रयास कर रहा है तो वह आपसे नजर नहीं मिलाएगा वह यहां वहां देखेगा उपर नीचे देखेगा लेकिन वह आपकी आँखों में आँखें डाल कर कभी नहीं देख पाएगा क्योंकि उसे डर है कि यदि उसने आपकी आँखों में आँखें डाल कर देखी तो उसका जूट पकड़ा जाएगा और लोगों को सच्चाई का पता चल जाएगा और इसी प्रकार कुछ और भी भाशाएं होती है जब आप किसी की आँखों में आँखें डाल कर यह देखना शुरू कर देंगे कि उसके हाव भाव क्या है ठीक उसी प्रकार चेहरे के हाव भाव होते हैं जिससे हम मन की बातें बड़ी आसानी से समझ सकते हैं और इन्हें भी समझना बहुत जरूरी है कभी कभी कोई व्यक्ति अपने चेहरे से जैसे आँख, होट और बहुत से कुछ अलग-अलग व्यवहार करता है यदि आप किसी व्यक्ति के चेहरे में गौर करेंगे तो आप आसानी से समझ पाएंगे कि वह व्यक्ति निराश है जब व्यक्ति बहुत उदास है या फिर वह बहुत खुश है या फिर उसे कोई बहुत बड़ा दुख है वह अपने अंदर क्या महसूस कर रहा है ये सारी बातें हम उसके चेहरे के हाव भाव से पता कर सकते हैं फिर चाहे इनसान जुबान से कुछ बोले या ना बोले लेकिन आप उसके चेहरे से सब कुछ पता कर सकते हैं आगे व्यक्ति राजा से तीसरा तरीका बताते हुए कहता है, हे राजन, इसी प्रकार तीसरी भाशा भी है, अर्थात तीसरा तरीका भी है, और वह है हाथों के इशारे और शरीर का व्यवहार. मन की बात समझने के लिए हमें हाथ के इशारे और शरीर के व्यवहार को समझना बहुत आवश्यक है कोई व्यक्ति जब बात करता है तो आपने देखा होगा कि वो अपने हाथों को हिलाता रहता है अपने हाथों से इशारा करता रहता है बातों के साथ साथ अपना शरीर का जो व्यवहार है अर्थात बॉडी लैंग्वेज उसका भी पूरा उपयोग करता है जिससे हमें यह पता चल पाता है कि वह व्यक्ति हमारी बातों पर कितना ध्यान दे रहा है और उसके मन में क्या चल रहा है शरीर के व्यवहार को देखने के लिए उसके हाथ मटकाने शरीर मटकाने और चहरे पर बार बार हाथ लाने हाथों का एक दूसरे से मसलना ऐसी बहुत सी क्रियाएं होती हैं उस पर हमें ध्यान देना अतियावश्यक है मन की बात को समझने के लिए हमें शरीर के व्यवहार को भी समझना पड़ता है यदि हम इन तीन तरीकों को सही तरीके से ध्यान देकर इन तीन तरीकों को अच्छे से समझ लेते हैं तो हम बहुत जल्दी किसी भी व्यक्ति के मन की बातें बड़ी सरलता और सहजता से जान सकते हैं इसलिए यदि आपको किसी के मन की बातें जानी है तो आपको उसकी आँखों पर, उसके चेहरे पर, उसके शरीर के हाव भाव को और उसके हाथों को ध्यान पुर्वक देखना और समझना होगा जिससे आप यह समझ पाएंगे कि आखिरकार उसके मन में क्या चल रहा है और वह क्या सोच रहा है लेकिन उनसे पहले आपको अपने मन को एकाग्र करना होगा शांत करना होगा और अपने मन को वर्तमान में लाना होगा तभी आप उस व्यक्ति की इन सभी क्रियाओं पर ध्यान दे पाएंगे, उन्हें समझ पाएंगे अन्यथा, आप यदि अतीत की घटनाओं में व्यस्थ हैं, भविश्य की योजनाओं में व्यस्थ हैं तो आप उस व्यक्ति के हाव भाव पर कभी ध्यान ही नहीं पाएंगे और नहीं आप कभी यह समझ पाएंगे कि आखिर उस व्यक्ति के मन में क्या चल रहा है वो क्या सोच रहा है। क्योंकि उनका मन एकाग्र है शान्त है और यही कारण है कि वह आपके मन की बातें बड़ी सरलता से समझ जाते हैं।